नाम शहर रायचूर एयरपोर्ट रख दीजिए ना, बस किसी का भी नको। अस्सलाम वालेकुम। आज बड़े तकलीफ़ की बात है, जिस एयरपोर्ट के लिए नाम के लिए जो चर्चे चल रहे हैं। पहली बात तो मैं कुछ चंद बातें बताना चाहता हूँ। जो स्वामी जी को जो मंत्रालय में है, वो स्वामी जी को भी आदोनी के नवाब दिए सो जगह है मंदिर के वास्ते। मैं उसके ऑब्जेक्शन नहीं कर रहा हूँ, यानी कि मैं एक बताना चाह रहा हूँ। और निज़ाम सरकार जो है हमारे हैदराबाद के निज़ाम सरकार एयरपोर्ट के लिए 250 एकड़ ज़मीन दी है, ये हो गया। उसके बाद फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर इंडिया के नेहरू जी 1957 में जब उनके हेलीकॉप्टर का पैन फ़ैन ख़राब होने की वजह से उनके प्लेन को वहाँ इमरजेंसी को वहाँ लैंड करे, तो उस तारीख से आज तक है ना हमको यही खबर थी कि नेहरू जी का नाम रखा जाए। और रही बात मेरे को यह समझ में नहीं आता, हमारे कायद यासीन साहब भी बोले कि मैं उनसे बात भी किया यासीन साहब से, ऐसा कुछ ही नहीं, वो ये बोले। मैं पूरा अंदर तक जाकर मैं बात करना नहीं चाह रहा हूँ, मैं यही चाह रहा हूँ इलेक्शन आया यासीन साहब को मुसलमान याद आते, मैं भी उनका कायद हूँ। आज कौम की बात है तो है ना, मेरे को कोई बढ़कर नहीं, मेरी कौम मेरे लिए सब कुछ है ना, मैं ऐसा कोई बड़ा लीडर हूँ। तकलीफ़ हो रही है, मैं आप लोगों के सामने है ना बताना चाह रहा हूँ। यासीन साहब बोलते पैंतालीस हज़ार वोट है मेरे पास, पैंतालीस हज़ार वोट के मालिक बोलते ठीक है यासीन साहब, आपको जब है ना एक नाम हज़रत टीपू सुल्तान का नाम देना चाहिए था एक मुसलमान के नाते से, नहीं तो भी फ्रीडम फाइटर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का नाम देना चाहिए था। आखिरी कौन है तो बड़ा अच्छा बोले ए टी वी में इरफान भाई खुद रायचूर का भी नाम भी देना चाहिए, दे सकते थे। हमारे को आंध्रा में जो मंदिर है उससे हमारे गिला शिकवा कुछ भी नहीं। रही बात, मैं भी हमारे अली जनाब यासीन साहब का एक फॉलोअर्स हूँ, जो हम पार्टी में कोई अहदे पर नहीं है। हमारे को हमारे एक मुस्लिम हैदराबाद कर्नाटक में फ़िलहाल वक्त यासीन साहब है, उनके साथ उन्होंने जिस दिन से आए उनके उस दिन से हम उनके साथ ही छे तीस छः बार टिकट लाए। आप इस वक्त तो यासीन साहब को मेरा एक ही सवाल है, आपको है ना टिकट के टाइम पर सब मुसलमान वोटिंग करते, सब करते, गैर मज़हब भी करता, उसके बारे में हमें डीप नहीं जाना चाहते। आप बोलते मैं मुसलमानों का लीडर, सही बात है। रही बात M L C N S Bhosra साहब, उन्होंने क्या बोलते, उनके फर्जंद क्या बोलते, पूरे मुसलमानों को हम लेकर चलेंगे, हर जात को लेकर चलेंगे। हाल ही में बल्दिया के इलेक्शन में भी देखा हम कि क्या हो चुका। और रही बात, एक जने बोलते मुसलमान को लेकर चलेंगे, मेरा सवाल भोसरा साहब से भी है, आप मुसलमानों को लेकर चलने की बात करते, मगर आप भी एक है ना एम एल सी होकर आप भी एक लेटर दिए हुए, जब आपको किसी कर्नाटक के अंदर हमारे रायचूर शहर रायचूर के अंदर ऐसा कोई नाम याद नहीं आया।
उस दौर में हमारे नवाब चिचा गौस मोइनुद्दीन उन्होंने है ना आकर है ना नेहरू जी को है ना रिसीव कर कर है ना और अक्षर के इसमें एरमरस के आईबी में कुछ खाना गिना खिलाए बोलकर हमको ये भी इत्तला है। रही बात भाई एयरपोर्ट का अगर नाम रखना है तो हमारे दिल से एक ही चीज़ है, बीवी नायक साहब से भी एक ही सवाल है, आपको है ना आपके इलेक्शन में हर टाइम मुसलमान है ना वोट डालते, क्या आपको भी नज़र नहीं आया कि इस बार ये रायचूर में एक मुसलमान का एयरपोर्ट होगा, एक मुसलमान के आदमी का नाम रखेंगे। देवनहल्ली में जबकि टीपू सुल्तान की पैदाइश वहीं पे है, वहाँ पे नाम नहीं रखने को दिए, कोई बात नहीं भाई, भाई ये शहर रायचूर है, निज़ाम सरकार का नाम रखो ना, जो अढ़ाई सौ ज़मीन, अढ़ाई सौ एकड़ ज़मीन दिए उनके नाम से रखिए, नहीं तो नेहरू का नाम रखिए। अगर आप लोगों की इससे ये हो रहा बोले तो कोई बात नहीं, फ्रीडम फाइटर है मौलाना अबू कलाम आज़ाद का रखिए। अब देखो ये क्या हो रहा, और ये पैंतीस काउंसलर जो बोल रहे हैं ना मिलकर फाइनल डिसीजन लिए, नहीं होता वैसा। इसके वास्ते भी कोर्ट में अभी बाकी है, कोर्ट गीट को समझे नहीं देंगे। आप लोग यहाँ पैंतीस काउंसलर है ना परसों के मीटिंग में मौजूद थे क्या, पहले ये बताइए, नहीं तो मैं बताता हूँ। रही बात हमारे वार्ड के छे ये विनय कुमार चेयरमैन साहब, उनको भी मालूम होना चाहिए कि मुस्लिम के एरिया में उनको जीता है कि भाई मेरे वार्ड के लोग क्या बोलेंगे। अरे किसी से तो डिस्कस करो, तुम्हें बड़े लोग यहाँ लेटर दे दिए ख़त्म। अरे भाई लेटर लेटर देता वो ऐसा वैसा भराते क्या है रायचूर वाले को कान में है ना एक फूल रखे एक जगह बीड़ी रख दे रहे बराबर कर दे। अगर आपको रायचूर का नाम रखना है तो हज़रत टीपू सुल्तान रखिए, वो भी नहीं आपको ना तकलीफ होती। फ्रीडम फाइटर है ना मौलाना अबू कलाम आज़ाद, उनका नाम रखिए। अगर वो भी नहीं होता तो मैं एक ही नाम बोल देता हूँ, छोड़ देता हूँ। जो आज तक का मुसलमानों को लेकर चले, मुसलमानों के वास्ते काम किया बोले तो है यम ईरान, उनका नाम रख दीजिए, कोई तकलीफ़ की बात नहीं। वो नहीं हो है आप पार्टी के तरफ से तुम बोलेंगे ये हो, वो भी नहीं होता तो एक काम करेंगे आप लोग, हाँ रायचूर के अवाम से है ना मीडिया वाले को पूछ कर है ना पूछिए क्या बोलते क्या चाह रहे, ऐसा ना हो। और इसके बारे में ना हम है ना आखिरी तक जद्दोजहद करेंगे, डीसी साहब के पास मेमोरेंडम देंगे, हमारे से जो बन सकता हमें वो करेंगे, इसके अगेंस्ट करेंगे हमें, क्योंकि मंत्रालय स्वामी जी के तरफ से रायचूर के किसी एक गरीब आदमी को है ना इतना दो हज़ार बीस से लेकर दो हज़ार इक्कीस तक का लॉकडाउन चला, एक थैली ऐसा उन्होंने किसी गरीब को अनाज बांटे सो नहीं देखा हम। पूछो हमारे ऊपर, हम हम फिरते हैं, हम क्या हम देखने कैसा दिखते हैं, गरीब को क्या तकलीफ हो रही पूछो। उनके पास ही है पंचमुखी, वहाँ पे कोई गरीब को है ना एक खाने की चावल की पैकेट नहीं देते हो ट्रस्ट वाले। गिलगे सुगर है, वहाँ पे इतने गरीब की आबादी है, खाली नदी की बाजू के नदी है, वहाँ भी है ना किसी को है ना गरीब को एक चीज़ को है ना ट्रस्ट वाले मदद करने को आगे नहीं आते। तो वैसे लोगों का नाम आप है ना रखना चाह रहे, मेरे को बड़ी हैरत की बात हो रही। कर्नाटक हमारा, हम यहाँ पैदा हुए, यहाँ के शहरी। और रही बात उनको भी बोल रहा हूँ ना मैं दोबारा ना बोलना चाह रहा हूँ, जो स्वामी जी को जगह दिए अदोनी के नवाब दिए सुन जगह हो, मेरे गाज भी आए थे, सीएम इब्राहिम साहब बोले थे तांबे के तगड़ पे लिखा हुआ है नवाब जी का नाम। क्या भाई हम जो देते, उसी के ऊपर क्यों नज़र हमारे। अब रायचूर में आप है ना, रायचूर का खुद भी रायचूर रखो, कहीं को नहीं तो समझ सिद्दीकी के भाई है ना नज़ीर सिद्दीकी साहब मोस्ट सीनियर लीडर, उनका नाम रखो, डॉक्टर सनमेश्वर सरदार उनका नाम रखो। अरे है ना भाई, एक तो भी नाम रखो, क्योंकि हम इस देश के नागरिक है, हमारे को भी तकलीफ होती। जबकि दुनिया का, इंडिया का सब में पहला फ्रीडम फाइटर हज़रत टीपू सुल्तान जो अपने बच्चों को तक गिरवी रखा, अरे उसके नाम से तो देवनहल्ली में हाथ दे दिया ना भाई, मैं रख तू बना नहीं, कोई भी नहीं करते। आज मौका शहरा ने रायचूर को आया से मैं टीपू सुल्तान कमेटी वालों से सबसे बोल रहा हूँ कि आप भी उठिए, जद्दोजहद करिए। और रही बात, मेरे दिल से एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, आज मुसलमानों की आवाज़ उठाने के लिए जो ये टीवी चैनल जो उर्दू न्यूज़ है, वही एक ही चैनल है जो गरीब की आवाज़ पूरी आवाम तक पहुँचा रहा, लीडर तक पहुँचा रहा। अगर शहरान रायचूर में ये चैनल नहीं होता तो वही काम होता था, मालूम होता था ना करता था। मैं दिल से, मेरे दिल की गहराई से बोलता हूँ, जो ये टीवी के चैनल के जितने भी लोग हैं उनको अल्लाह ताला सेहत से नवाजे, दूसरी इससे क्या भी नहीं। और हम है ना इसके बारे में फ़ाइट करते रहेंगे। यासीन साहब आप भी जहन में रख लीजिए, आपको मुसलमान वोट डालकर जिता भी सकता है, तो नेक्स्ट आपको है ना, आपको मालूम है एम एस पटेल यही बात बोले, उन्होंने आज उनका नामो निशानी है, तो इन चीज़ों में है ना बख्शेंगे नहीं। यासीन साहब मैं भी आपका फॉलोअर थे, और रवि बोसरा साहब, बोसरा साहब, बीवी नायक साहब, सबको आपको बोल रहे, आप लोग मुसलमानों के है ना साथ लेकर फिरेंगे, हर काम कर लेंगे, सब करेंगे। जब मुसलमानों को कुछ देने का टाइम आया तो आप ऐसा मुंडी फेर लेने की ज़रूरत नहीं, सुनने की ज़रूरत नहीं। आप सुनते ना, बोलते ना, मुंडी फैला ले, ऐसा फलटा देते। क्या भाई हम लोग क्या कठपुतली हो गए? यासीन साहब के आदमी बोलकर तुम देखते, बोसरा साहब के आदमी तुम देखते, ये सब नको। फिलहाल वक्त हमारे को रायचूर के अंदर एक मुसलमान का फ्रीडम फाइटर का नाम दो, हम मंजूर है। आखिरी को बोल रहे खुद भी रायचूर का नाम भी दिए तो भी मंजूर है, मौलाना अबू कलाम आज़ाद का। अगर सच्चा देशभक्त है जो है ना, सेकुलर अपने आप को मानता है, तो वो शख्स है ना आवाज़ उठाकर बोलना कि हज़रत टीपू सुल्तान का नाम रखा जाए, अपने बच्चों को गिरवी रखे। आखिरी को वो नहीं हुआ तो रायचूर एयरपोर्ट बोलकर रख दीजिए, बड़ी अच्छी बात है ना। रायचूर एयरपोर्ट नाम, रायचूर का नाम है ना, हर तरफ चले जाता, कौन तो ना कोई किसका भी। रायचूर निंदाना, रायचूर एयरपोर्ट रख दो, ख़त्म। आप जहन में रख लीजिए, ये हमारे तकलीफ हो रही बोल रहे, आज हम इसको चीज़ को चुप नहीं बैठेंगे। जबकि पहले के लोग सब गुलबर्गा जाते रहे, चुप के बैठे, मगर आज ये कौम चुप बैठने वाली नहीं। रायचूर का हर जात का बच्चा बहुत होशियार है, इसके लिए है ना फाइट करेंगे, चाहे एस सी हो, मुस्लिम हो, नायक हो, लिंगायत हो, हर कोई। अब रायचूर के कोई चीज़ को जाने को नहीं देंगे हम। अब सब लोगों से एक ही गुजारिश है, आप तमाम लोगों को डीसी साहब आप है ना इन पैंतीस काउंसलरों की बात ना सुने, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर को प्रॉब्लम नहीं होना बोले तो नाम शहर रायचूर एयरपोर्ट रख दीजिए ना, बस किसी का भी नको। मेरा नाम शेख मासूम, उमर नगर, परकोटा। सलाम अलैकुम।